वेलकम दिक दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपकी कार के डेल को के बारे में करंट डिश्टिबूटर के बारे में उसके वरकिंग सिस्टम के बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे आपकी car के current distributor को किस तरीके से repair किया जाता है और उसको किस तरीके से सही किया जाता है तो दोस्तो सबसे पहले डेलको के बारे में समझते हैं डेलको के मैथड के बारे में समझते हैं उसकी कार्य प्रनाली के बारे में समझते हैं यह डेलको है डिस्टिब्यूटर भी इसको बोलते हैं यहां से तीन plugs के लिए current को distribute करता है जो कि यहां आते हैं तीनों one by one यहां इनको distribute करने के लिए इसके अंदर rotor होता है rotor one by one इसको distribute करता है current मगर current को generate करने के लिए भी इसी distributor का काम सबसे जादा होता है जो current distribute करने के पहले current को generate करने के लिए इस कोईल को वर्क करवाता है तो वो वर्किंग भी इसी डैलको की वज़े से होती है तो मैं आपको सबसे पहले इसके अंदर दिखाता हूँ डैलको की कैप को हठा लेने के बाद आप इसके अंदर की तरफ देख पाएंगे ब्रेक करते है और किस तरीके से जर्णेट कराते है करंड को उसके बारेमें बताता हूं तो सबसे पहले दोस्तों आप इस देखी यह एंगेशन कॉयल है एंगेशन कॉयल पर यह जो पॉयंट है यहां से नर्ट को जर्नेट करने के लिए दिया जाता है और सुभा सुभा high current देने के लिए यहां एक direct current भी दिया जाता है बीच में एक resistance लगा हुआ होता है इस resistance को यहां current को कम करने के लिए क्योंकि जब गाड़ी ज़ती है गरम होती है तो current जहाई जंशनेट होता है तो इसको resistance दी जाती है current कम हो current कम हो तो coil पे धी current कम जाए इसके पूरे working के बारे में तो आप दीखिए गा इसके अंदर एक कौयल बनी हुई है वह magnet फिल्ड बनाती है और current बनाती यह तो इसके अंदर जब लाजमी नेगेटिव देना होता है और और negative देने के लिए एक spark negative की ज़रूत होती है जो कि spark देती ही इतना high voltage current तयार होता है तो यहा जो यह wire दे रखाए है इस wire को सीधा डेल को के यहाँ CB point पर लाया जाता है और CB point से इसको आप देख पा रहे हैं इसमें rotor जो बना लगा हुआ है रोटर के उपर तीन पॉइंट्स बने वे होते हैं मैं आपको थोड़ा साफ करके किलियर करके दिखा दूँगा वो तीन पॉइंट्स इस रोटर के उपर एक बॉल बनी वी होती है एक डॉल बनी वी होती है देखें कि उसके उपर और किस तरीके से यह आपस में जैसे ही गाड़ी घुमती है, रिटन करती है, पॉइंट को हमने सैट कर दिया है, और सैट करने के बाद इसके वरकिंग को चेक करने के लिए हम इंजन को राउंड देंगे, इंजन को घुमाएंगे, तो यहां से जैसी यह ब्रैकिंग करेगा, कीजिएग है यहां नीचे स्पार्क हो रहा है और एक आप देख पारें यहां इस पार्क शुरू हो गया है मूव कीजिए बास अब इस्टार्टिंग के टाइम पर यह वेक्यूम जो जैसे हम इसको एक्सिल्टर देते हैं तो यह वेक्यूम अंदर की तरफ खेंचता है और पाइंट का गैप भड़ा देते हैं तो पाइंट का गैप इत्से बढ़ जाता है करण करके बना चण करो किस तरीकर के डेल को रिपेर किया जाता है अब और अब आफ प्सके फहिंगे हो था किया शरीफिचि भी दो